Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself Randeep Singh and class 8 mathematics chapter number 5 में अपन यहाँ सर स्टार्ट करेंगे फिर से। इंट्रोडक्शन पार्ट डिस्कस कर रहे हैं हम एक्सरसाइज 5.2, लास्ट हमने 5.1 कंप्लीट करी है, एक्सरसाइज 5.2 देखने वाले हैं। और क्या देखेंगे 5.2 में देखना, फाइंडिंग द स्क्वायर नंबर्स निकालते हैं यहाँ पर, और डिफरेंट मेथड यहाँ पर पढ़ोगे आप, जिसमें आपकी स्टार्टिंग होगी कुछ फॉर्मूलाज की और जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्लास नाइन्थ के अंदर। जैसे 23 है, 23 का मतलब आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई करना 23 मल्टीप्लाई 23, तो 23 का मतलब क्या होता है 20 प्लस 3, 23 का मतलब क्या होता है 20 प्लस 3। अगर 23 का स्क्वायर कर रहा हूँ तो 20 प्लस 3 का भी स्क्वायर कर दूंगा मैं, ठीक है। देखो अगर मैं 23 का स्क्वायर लिखता हूँ तो मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, 20 प्लस 3 का क्या लगाना पड़ेगा, स्क्वायर लगाना पड़ेगा। अब ये कैसे लगाऊंगा मैं, इधर ध्यान देना, यानी कि मुझे 20 प्लस 3 को मल्टीप्लाई कर देना है 20 प्लस 3 से। अब ध्यान देना, इसका मतलब हुआ ये 20 पहले इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, प्लस फिर ये 3 इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, ये 20 और ये 20 मल्टीप्लाई होकर 20 का स्क्वायर, और ये 20 और 3 मिला के कितना हो गया 20 मल्टीप्लाई 3 प्लस 3 और ये 20 मिला के 3 मल्टीप्लाई 20 और ये 3 का स्क्वायर, ये हो गया 400, ये हो गया आपके पास जो है टू थ्री ज़ा सिक्सटी, ये 60 और ये 9 ऐड करेंगे तो 529। अब यहाँ पर एक पैटर्न बनता हुआ दिख रहा होगा आपको, एक पैटर्न बनता हुआ दिख रहा होगा। अगर मुझे 23 का स्क्वायर करना है तो सबसे पहले तो आप इसको ऐसे ब्रेक कर लो कि जिसके अंदर एक वैल्यू जो हो वो 20, जैसे मान लो ये 33 होता है ये, तो मैं कैसे ब्रेक करता इसको 30 प्लस 3 में ऐसे ब्रेक कर लो। अब कुछ मत करो, ये जो वैल्यू है एक बार इसका स्क्वायर लगा दो, फिर 20 मल्टीप्लाई 3 प्लस 20 मल्टीप्लाई 3, एक ही बात है, चाहे 3 मल्टीप्लाई 20 लिखो 20 मल्टीप्लाई, ये दो बार लिख देना है आपको, क्या लिख देना है, 2 टाइम लिख देना है। इन दोनों की जगह मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ 2 मल्टीप्लाई 20 मल्टीप्लाई 3, ऐसे भी लिख सकते हो, एक ही बात है। और प्लस 3 का स्क्वायर कर दो। अब इसका एडिशन, इसका एडिशन, इसका एडिशन, मतलब मल्टीप्लीकेशन ऐड कर दोगे ना, तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर आ जाएगा। ये पैटर्न है आप लोगों के पास, है ना, आगे क्वेश्चंस में यूज होगा। नेक्स्ट देखो, यानी कि एक पैटर्न बना लिया मैंने यहाँ पर, देख लो ये बना लिया ना। अगर मुझे 25 का स्क्वायर लगाना है, क्या लगा, मुझे लगाना है 25 का स्क्वायर लगाना है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर 20 का स्क्वायर लिखूंगा यहाँ पर, प्लस 25, ओ सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ब्रेक तो किया ही नहीं अपन ने, इसको ब्रेक करते हुए दिखाता हूँ ना, एक सेकंड को। अगर मैं इसको 20 प्लस 5 का स्क्वायर लिखता हूँ तो क्या लिखूंगा मैं यहाँ पर 20 का स्क्वायर लिखूंगा plus 20 multiply 5 plus 5 multiply 20 plus 5 का स्क्वायर, ऐसे लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ ना। इसी को अगर मैं एक फॉर्मूले में लिखना चाहूँ तो भी लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हो। कैसे, देखो इधर, जैसे आपके पास देखो इनके स्टार्टिंग वैल्यूज लिखे हुए हैं, इनके क्या लिखे हुए हैं, स्टार्टिंग वैल्यूज। तो स्टार्टिंग वैल्यू क्या है यहाँ पर, टू है। स्टार्टिंग वैल्यू क्या है, टू है। तो टू से जस्ट नेक्स्ट नंबर क्या होगा, थ्री, उसको मल्टीप्लाई करो और पीछे लगा दो हंड्रेड। हंड्रेड मतलब डबल जीरो की बात हो रही है, हंड्रेड मतलब क्या हो रही है, डबल जीरो की बात हो रही है। इसके साथ प्लस करना है इसके पीछे वाले डिजिट का स्क्वायर, पीछे वाले डिजिट का क्या करना है आपको, स्क्वायर करना है यहाँ पर। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे? जस्ट इससे नेक्स्ट डिजिट, जैसे कि सेवेंटी फाइव का स्क्वायर करोगे तो कुछ मत करो, सेवन मल्टीप्लाई एट करो, पीछे डबल जीरो लगाओ, प्लस फाइव का स्क्वायर लगा दो, सेवन एट जा प्लस ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स टू फाइव आपका आंसर आएगा इसका। देखो ये आ रहा है, समझ रहे हो? ये कुछ फॉर्मूलाज हैं, ट्रिक्स हैं जो हम यूज करेंगे ग्रेटर वैल्यूज को मल्टीप्लीकेशन करने के लिए। नेक्स्ट देखो सबसे इंपॉर्टेंट आ रहा है पाइथागोरस ट्रिपलेट। ये क्या कहता है देखो, अभी हमने सीखा कि थ्री का स्क्वायर और फोर का स्क्वायर करने पर क्या आ रहा है, नाइन प्लस सिक्सटीन यानी ट्वेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। ये तीनों डिजिट जो होती है ना वो आपकी क्या होती है, पाइथागोरस ट्रिपलेट होती है। अब इसका मतलब क्या हुआ सर, बताता हूँ। जब मैंने थ्री का स्क्वायर किया फिर मैंने फोर का स्क्वायर किया तो मेरा आंसर क्या आया, फाइव का स्क्वायर आया। आंसर क्या आया मेरे पास, फाइव का स्क्वायर आया। यानी कि इस डिजिट से जस्ट एक ग्रेटर डिजिट आ रही है यहाँ पर, देख रहे हो, और ये डिजिट इससे भी ज्यादा ग्रेटर है आपके पास, ये डिजिट इससे भी ज्यादा ग्रेटर डिजिट है आपके पास, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर मेरे पास एक पैटर्न बनाना है, मुझे मेरे पास क्या बनाना है, मुझे एक पैटर्न बनाना है। पैटर्न कैसा होना चाहिए आपके पास, एक डिजिट तो टू एम का होल स्क्वायर और एक डिजिट आपके पास एम स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, एक डिजिट आपके पास एम स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। अब ये एम कहां से लेके आऊं, एम की वैल्यू हमेशा आप वन से ग्रेटर लो, एम की वैल्यू हमेशा क्या लो, ग्रेटर देन वन लो। अब आप ऐसी वैल्यू ढूंढो, जैसे मान लो आपके पास पैटर्न है सिक्स एट टेन, क्या ये पाइथागोरस ट्रिपलेट है, इसको पता करना पड़ेगा। ये तीनों वैल्यूज ये तीन फॉर्म में होनी चाहिए, एक तो होना चाहिए टू एम, एक होना चाहिए एम स्क्वायर माइनस वन और एक होना चाहिए एम स्क्वायर प्लस वन। अब आप ये लेके आओ कैसे भी, मान लो अब मुझे आपको गैस करना है, एम की वैल्यू मान लो मैंने वन रखी, टू वन जा टू, टू है क्या इसमें, नहीं है। मान लो टू रखी, टू टू जा फोर है क्या इसमें, नहीं है। मान लो थ्री रखी, टू थ्री जा सिक्स है ना, थ्री, हाँ बस ये काम हो गया। एम का वैल्यू जैसे ही आपको थ्री मिले, अगले वाले में सेट करके देखो, थ्री का स्क्वायर माइनस वन कितना होता है, नाइन माइनस वन एट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। थ्री का स्क्वायर प्लस वन यानी नाइन प्लस वन टेन आ रहा है नहीं आ रहा है। टू मल्टीप्लाई थ्री सिक्स आ रहा है नहीं आ रहा है। जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है मेरे पास किसी एम के लिए, तो वो जो तीनों वैल्यूज आती है वो क्या कहलाती है मेरे पास, पाइथागोरस ट्रिपलेट कहलाती है। बताओ समझ में आया नहीं आया, ठीक है। मेनली क्वेश्चन पाइथागोरस ट्रिपलेट के ऊपर ही है यहाँ पर। क्लियर है यहाँ तक? तो ये कंप्लीट हो गया आपका introduction part of exercise 5.2। Next examples दे रखे हैं, उन्हें जरूर देख लेना, उसके बिना फिर आपके समझ में नहीं आने वाला एक्सरसाइज, ठीक है। नेक्स्ट मिलेंगे हम एक्सरसाइज से पहले कुछ एग्जाम्पल्स पर।